और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कल राष्ट्रीय कृषि बाजार की शुरुआत करेंगे। इसके तहत सबसे पहले आठ राज्यों के 21 मंडियों को ई ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म से जोड़ा जाएगा। केंद्र की योजना मार्च 2018 तक देश की सभी बड़ी पाँच मंडियों को इस नए प्लेटफॉर्म से जोड़ने की तैयारी है, जिससे देश भर में किसानों को बेहतर दाम मिल पाएँगे। आइए देखते हैं रिपोर्ट। किसानों की आमदनी बढ़ाने की दिशा में केंद्र सरकार एक और बड़ी पहल करने जा रही है। कृषि विपणन में सुधारों को तेज करते हुए मोदी सरकार किसानों की उपज के लिए राष्ट्रीय कृषि बाजार की शुरुआत करने जा रही है। PM मोदी गुरुवार को दिल्ली से आठ राज्यों की इक्कीस कृषि मंडियों को ई प्लेटफॉर्म के जरिए जोड़ेंगे। इस योजना के लिए अभी तक बारह राज्यों की तरफ से तीन सौ पैंसठ मंडियों के प्रस्ताव आ चुके हैं और अधिकतर राज्यों ने राष्ट्रीय कृषि बाजार से अपने मंडियों को जोड़ने में रुचि दिखाई है। इन मंडियों के ई ट्रेडिंग पोर्टल के जरिए किसान पच्चीस जिन्सों में खरीद बिक्री कर पाएंगे। कृषि मंत्री ने भरोसा जताया है कि देश भर की सभी प्रमुख कृषि मंडियों को तयशुदा वक्त मार्च 2018 से पहले ही ई प्लेटफॉर्म के जरिए जोड़ दिया जाएगा।
प्रधानमंत्री जी राष्ट्रीय कृषि बाजार आठ राज्यों के इक्कीस मंडियों के लिए ई ट्रेडिंग पोर्टल का शुभारंभ करेंगे। ये शुरुआत होगी और 25 सितंबर 16 तक 200 मंडियां इसमें जुड़ जाएगी। मार्च 17 तक 200 और जुड़ जाएगी और मार्च 18 आते आते 585 जो बड़ी मंडियां हैं देश की, वो वन ई ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म से जुड़ जाएगी।
सरकार का मानना है कि इस पहल से किसानों को उनकी उपज का अधिक दाम मिलने में आसानी होगी। इसके साथ ही फसल को बाजार तक ले जाने का खर्च कम होगा, इसकी बर्बादी रुकेगी, साथ ही उपभोक्ताओं को कम कीमत पर कृषि उत्पाद मुहैया होंगे। गौरतलब है कि कर्नाटक में मंडियों को ई प्लेटफॉर्म पर लाने का प्रयोग काफी सफल रहा है। उम्मीद है कि राष्ट्रीय स्तर पर इसके लागू होने से किसानों को उनकी उपज की करीब बीस फीसदी ज्यादा कीमत मिल पाएगी। Shailendra Mishra, DD News, Delhi.